बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का Sports Yaari में। कॉमनवेल्थ के अपडेट के साथ जुड़ चुके हैं। कल का दिन हमारे लिए खास उस लिहाज से भी रहा कि वहां पर बैडमिंटन ने भी, चाहे हम बात करें वहां पर पाकिस्तान को जिस तरीके से हराया, इसके अलावा बॉक्सिंग में भी हमें जीत मिली। साथ ही अगर हम टेबल टेनिस की बात करें तो वहां पर हमने क्वार्टर फाइनल में जगह बनाई है। इसके अलावा चौदह साल की जो चौदह साल के स्क्वैश प्लेयर थे वो भी काफी चर्चा में रहे। तो ये सारी चीजें पहले दिन हुई, लेकिन आज क्या क्या इवेंट है उस पर बात करेंगे। आकाश भाई भी साथ में। साथ ही आकाश भाई, जिस तरीके से आज के जो मुकाबले हैं उसको लेकर भी, क्योंकि आज हम गोल्ड भी जीत सकते हैं, तो उसको लेकर बात करेंगे।
बिल्कुल। जी।
उससे पहले आपको शेड्यूल दिखाते हैं कि आज कौन कौन से शेड्यूल है। आपको
बहुत ही एक्शन पैक्ड दिन होने वाला है और आज हम देख रहे हैं कि Mirabai Chanu जो हमारी ओलंपिक मेडलिस्ट हैं वो भी एक्शन में होंगी, Lovlina बोरगोहेन। तो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग डे है टीम इंडिया के लिए। अगर हम बात कर रहे हैं Commonwealth Games की डे टू शेड्यूल हम बात कर रहे हैं, एथलेटिक्स से स्टार्ट होगी साढ़े ग्यारह बजे, वहां पे नितेंद्र रावत वो होंगे एक्शन में मेंस मैराथन फाइनल में। उसके बाद हम देख रहे हैं शुभेंदु भाई लॉन बॉल्स वो स्टार्ट होगा जी वन पी एम एटमोस्ट, आपको लगता है अप्रोक्स कि उसके आसपास भी हो सकता है क्योंकि बाकी इवेंट्स भी होते हैं। लेकिन उसके अलावा हम देख रहे हैं कि वेट लिफ्टिंग में जो उसमें हमारे मतलब कंटेंशन में है खिलाड़ी बहुत ज्यादा और उम्मीदें हैं कि मेडल वहां से भी आए शुभेंदु भाई।
बिल्कुल वही चीज है कि यहाँ पर आप देखिए गोल्ड के लिए मुकाबले रहेंगे, तकरीबन तकरीबन डेढ़ बजे से मुकाबले शुरू होंगे। थोड़ा बहुत टाइम इधर उधर हो सकता है, लेकिन वहां पर आप देखिए चाहे वो मेंस 55 केजी में आप देखिए संकेत महादेव आपको वहां पर दिखेंगे जो डेढ़ बजे मुकाबला होगा। इसके अलावा इकसठ केजी में वहां पर आपको गुरु राजा जी दिखेंगे। इसके साथ ही इसके
और the big इवेंट 10:15 पीएम जी हम वहां देख रहे हैं कि उसके लिए थोड़ा सा आपको इंतजार करना पड़ेगा, लेकिन जिसे हम कहते हैं कि सबकी नजरें होंगी Mirabai Chanu पे, क्या वो रिपीट कर पाएंगी वो परफॉर्मेंस जो उन्होंने ओलंपिक्स में की थी। हम चाहते हैं कि भाई बेटर करें और ज्यादा बेहतर तरीके से, और मेडल उम्मीद बहुत ज्यादा शुभेंदु भाई उनसे हमें।
बिल्कुल वो लग भी रहा है कि जो जिस तरीके से कि शायद वो जो मेडल की शुरुआत हम कर रहे हैं वो कल ही से हो जाएगा, उसका आगाज यानी कि आज ही से हो जाएगा, क्योंकि कई बार हमने देखा कि कल कुछ मुकाबले थोड़ा सा लेट में भी हैं, रात के बारह के आसपास भी, क्योंकि उम्मीदें वहां भी रहेगी, उसको लेकर भी आपको जानकारी देंगे।
जी
लेकिन यहां से उम्मीदें काफी कुछ हैं कि शायद वहां पर मुकाबला जीत सकते हैं। इसके अलावा क्या बाकी के इवेंट अगर आपको बताएं तो वहां पर देखिए इसके बाद का अगर आप देखिए देखिए साठ
जी। 55 केजी में ही एस बिंदिया रानी, एस बिंदिया रानी देवी जी, उनका भी मुकाबला है, वो 12:30 एम, वो नेक्स्ट दिन तक हो सकता है।
इनका जो है वही इनका बात हम साढ़े बारह बजे, यानी कि वो जो रात के बाद का मुकाबला है, मतलब कि बारह के बाद का मुकाबला है।
जी।
इसके आगे के अगर इवेंट की बात करें तो वहां पर आप देखिए जिस तरीके से इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे तो आपको जैसे कि
जी फिर आते हैं जी बैडमिंटन पे। बैडमिंटन की शानदार आगाज हुआ शुभेंदु भाई, हमने आज देखा था जब पहले दिन पे हमने देखा था कि वहां पे एक complete dominance over Pakistan team हमने देखा, श्रीकांत की वहां परफॉर्मेंस हमने देखी, पीवी सिंधु ओवरऑल एक बहुत ही कन्विंसिंग विन थी हमारे लिए। लेकिन उसके बाद हम देख रहे हैं कि अब श्रीलंका से मुकाबला है, उसके बाद हमने देखा इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया है, मिक्स टीम इवेंट जो मुकाबले हैं, तो वहां पे भी उम्मीद रहेगी कि एक जो जीत का परचम है वो हम लहराएं और वहां से आगे ही जाएं।
ऑस्ट्रेलिया से भी मुकाबला है। बिल्कुल। उसके बाद अगर हम बात करें तो टेबल टेनिस के मुकाबले, जैसा कि आज भी जो इसके अलावा आज जो मुकाबले टेबल टेनिस के वो दो बजे से शुरू होंगे। कल भी जो मुकाबले शुरू हुए तो भी दो बजे से, तो क्योंकि वहां पर आपने देखा था कल के जो मुकाबले थे साउथ अफ्रीका के खिलाफ, वहां भी शानदार जीत हुई थी। वहां पर आपने देखा मनिका बत्रा जिस फॉर्म में है, उन्होंने कल ही चाहे वो फिजा से हम बात करें, फिजा को हराकर फिर टीम इंडिया ने किस तरीके से क्वार्टर फाइनल में प्रवेश किया है। तो ये सारे मुकाबले आज भी दिलचस्प होंगे। टेबल टेनिस में भी कहीं ना कहीं उम्मीदें मनिका बत्रा पे हैं कि वो अपने परफॉर्मेंस को इसी तरीके से आगे जारी रखें। इसके अलावा
बिल्कुल कंपैरेटिवली आपको लग रहा है कि इजियर गेम्स अभी आप देख रहे हैं कि इंडिया वर्सेस गयाना, हम एक्सपेक्ट करते हैं कि एक रिजल्ट हमारे फेवर में ही जाए। उसके बाद हम देख रहे देख रहे हैं कि मेंस टीम राउंड थ्री है जो इंडिया वर्सेस नॉर्दर्न आयरलैंड, तो वही हम बात कर रहे हैं नॉर्दर्न आयरलैंड होगा। उसके बाद हम देख रहे हैं कि 4:30 पीएम पे है। उसके बाद आपको दिख रहा है कि women's team quarter finals if they qualify, तो वो मतलब कि एक इक्वेशन है वहां पर, अगर हम क्वालिफाई करते हैं तो वो भी मुकाबले होंगे। तो शुभेंदु भाई यहां से हमें लग रहा है कि एक अच्छी खासी उम्मीद है कि यहां से भी टीम प्रोग्रेस करे और अच्छा करें।
बिल्कुल
उसके बाद हम देख रहे हैं साइकिलिंग में इवेंट है, वो तकरीबन है ढाई बजे।
साइकिलिंग के हैं, स्विमिंग के भी तीन बजे मुकाबले हैं। इसके अलावा आगे के इवेंट आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से, क्योंकि वहां पर भी आप देखिए बॉक्सिंग के इवेंट है और वहां पर कहीं ना कहीं हम देखिए बॉक्सिंग हो गया, फिर बैडमिंटन हो गया, फिर टेबल टेनिस, ये कुछ ऐसे इवेंट है जो हम बार बार उम्मीद करते हैं कि इनमें से हमें मेडल आ सकते हैं। तो यहाँ पर अगर हम आगे की बात करें तो जो बॉक्सिंग के जो इवेंट है वो साढ़े चार बजे से शुरू होंगे।
बिल्कुल
वहां पर आप देखिए जिस तरीके से सत्तावन केजी में आपको एमडी हुसैन हुसैनुद्दीन वहां पर आपको दिखेंगे, जिनका मुकाबला पांच बजे खेला जाएगा, जो कि इनसे भी उम्मीदें हैं। इसके अलावा जिन पर हम सबकी नजरें हैं, जो लगातार जो खबर भी जिस तरीके से आई थी, कहीं ना कहीं वो खबर तो जरूर निराश करने वाली थी, पर यहां पर वो जिस तरीके से आपको खेलते दिखाई देंगे।
बिल्कुल। हम्म।
Lovlina यहाँ
Lovlina बोरगोहेन भाई देखिए अभी रिसेंटली थोड़ी सी कंट्रोवर्शियल चीजें भी हुई हैं बिल्डअप में जो Commonwealth Games है, लेकिन हम सब चाहेंगे कि वो सब पीछे रहे, वो सब साइड में रहे। देश के लिए यहाँ Lovlina बोरगोहेन दोबारा से एक बेहतरीन परफॉर्मेंस करके दिखाएं और एक्सपेक्टेशंस उनसे बहुत ज्यादा हैं कि उनके तरफ से एक मेडल आए।
और इनका मुकाबला भी है वो 12 बजे आपको दिखेगा, यानी कि कहीं ना कहीं परसों हो जाता है मुकाबला।
हम्म
इसके बाद अगर हम बात करें बाकी के जो खेल हैं, जिम्नास्ट की बात करें वो भी 9 पीएम पर है। हॉकी का मुकाबला कल भी है, जैसा कि हमने देखा कि आज जिस तरीके से इंडिया ने जीता है मुकाबला, एक तरफा जीत है।
जी
इसके बाद के जो कल के मुकाबले वहां पर आप देखिए इंडिया वर्सेस वेल्स, यहाँ भी लग रहा है कि इंडिया के लिए ये चीज आसान हो सकती है, अभी एक आसान जीत देखने को मिल सकती है।
बिल्कुल।
इसके
मेंस 92 केजी में संजीत का भी मुकाबला है, वो भी आपको लग रहा है कि वो अगले दिन तक ही पुश हो जाएगा, लेकिन एक वो मुकाबला भी है जिनसे भी उम्मीदें रहेंगी। हॉकी का भी मैच है जी हमारा 11:30 इंडिया वर्सेस वेल्स। हमने देखे है हॉकी वुमेन्स का जो हमारा शुरुआत हुई है गयाना के अगेंस्ट, हमने देखा कि कन्विंसिंग विन वहां पर, तो होप करेंगे, उम्मीद करेंगे कि हॉकी वुमेन्स जो हमारी टीम है वो यहां से अच्छा मुकाबला यहां पे भी जीते और जो एक दावेदार है मेडल की, वो मेडल हमारी हॉकी वुमेन्स टीम से भी आए।
बिल्कुल, तो ये सारे इवेंट आज के। इसके अलावा भी अगर कुछ इवेंट शायद हॉकी का ही इसके लास्ट है, इसके अलावा शायद कोई इवेंट नहीं है, आ, ये लास्ट इवेंट थे।
जी नहीं, शायद यही इवेंट्स है सारे।
तो यहाँ पर आज उम्मीदें कहीं ना कहीं आकाश भाई अगर देखा जाए आज के लिए तो मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं सबसे ज्यादा बॉक्सिंग को लेकर रहेंगी, वेट लिफ्टिंग वहां पर भी आप उम्मीदें हैं कि वहां से भी गोल्ड Mirabai Chanu, Lovlina, ये
बिल्कुल। और शुभेंदु भाई इस बार आपको लग रहा है कि अलग अलग इवेंट्स में हम देख रहे हैं, अलग अलग स्पोर्ट्स में आपको देख रहे हैं कि वो यंगस्टर्स आपको देख रहे हैं, आपने स्क्वॉश में देखा, वहां पे भी आपको लग रहा है कि एक मेडल कंटेंशन वहां पे हमारी बहुत मजबूत दावेदारी है। हमने चाहे हॉकी की बात करी, वुमेन्स हॉकी टीम हमारी बहुत अच्छी परफॉर्म कर रही है, बैडमिंटन से बहुत ज्यादा उम्मीद है क्योंकि रिसेंट परफॉर्मेंसेज हमने देखे हैं, सभी खिलाड़ी इन्फॉर्म है। तो आपको लग रहा है कि ये बड़े इवेंट्स है जहां पे हमें रिजल्ट हम चाहते हैं कि हमारे फेवर में आए और मेडल्स आए, और स्पेशली सबसे ज्यादा नजरें रहेंगी Mirabai Chanu पर, वो तो आपको मतलब उन पर सबसे ज्यादा नजरें होंगी। Lovlina बोरगोहेन है, तो ऐसे है कि ऐसा नहीं है कि खाली हम स्पेसिफिकली दो तीन इवेंट्स पे डिपेंडेंट हैं। इस बार ऐसी उम्मीद बन रही है कि हर इवेंट में एक आपको लगता है कि इस पर जरूर नजरें होनी चाहिए कि यहां से भी टीम इंडिया के लिए एक मेडल आ जाए।
बिल्कुल सही कहा आपने, क्योंकि कहीं ना कहीं ये सारे जो इवेंट है यहाँ पर हमें लग रहा है कि वहाँ से मेडल आ सकते हैं। और अच्छी बात है कि यहाँ से चाहे वो हम बात करें वेट लिफ्टिंग की हो, बैडमिंटन की हो, ये कई सारे बैडमिंटन आप देखें जिस तरीके से आज के मुकाबले हुए हैं, एक तरफा मुकाबले आपने जीते हैं, तो वो आज भी हम देखें जिस तरीके से हो सकता है।
जी।
तो वही सारी अपडेट है कि ये सारे आज के इवेंट को लेकर अपडेट थे कि कब कब कौन से मुकाबले आज होंगे, उसको लेकर सारी जानकारी थी। बाकी के जो सारी स्पोर्ट्स की कवरेज वो लगातार आपको Sports Yaari पर मिलती रहती है, तो भी कैसी हमारी ये कवरेज आपको लग रही है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही अगर आपने अभी तक Sports Yaari को Subscribe नहीं किया तो प्लीज Sports Yaari को Subscribe कर लीजिए। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस पेज को लाइक करना मत भूलिए। फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
जय भारत।